पहला जो अपडेट अब हो है पीएवी इंडिया के ट्विटर एंडल से उन्होंनों इसमें एक डॉकुमेंट प्रेस लीज किया है और उसमें बताया है कि कि DCGI ने CSIR को एलगजाई लाइफ साइंसेज के साथ कोल्चिसिंग के फेस्टू क्लिनिकल ट्राइल्स के लिए अप्रिवल दे दिया है बिंग फ्रॉम मेडिकल बैग्डाउंड मैं आपको बता दूं कि कोल्चिसिंग के एंटी इंफ्लमेटरी और अंटी वायल प्रोपर्ट स्पोर्स मिनिस्टर किरन रिज्वू नोंने एक नया सिस्टम लॉंज किया है केम्स विच मींस सेंटलाइज एथलीट इंजिरी मेनेजमेंट सिस्टम और उसका काम होगा कि प्रिवेंशन ओफ इंजिरी तो एथलीट अलोंग विट बैटर डिगनोसिज और ट्रीटमेंट एथलीट्स और इसका डाटा मेंटेंड किया जाएगा बाइन ओनलाइन एथलीट मेनेजमेंट सिस्टम थर्ड अप्टेट इस फ्रों फाइनस मिनिस्टरी जहां पर फॉर्टी फॉर्थ जीस्टी काउंसिल में डिसाइड हुआ है कि कुछ स्पेसिफिक आइटम्स जो कि को अबर 2021 तक के लिए फॉर्थ अप्टेट इस अबाउट स्टार्टिंग ऑफ न्यूव पीजी प्रोग्राम इन एट डेली एम्टेक इन एक्ट्रिक मोबिलिटी ये पीजी कोर्स काट इस सेंटर फॉर्टमोटिव रिसेर्च और ट्राइबोलोजी ने ओपर किया है और इस क अबर्डेट इस फ्रॉम मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन एक रीसेंट ट्रीट में बताया गया है कि आयट ये लावाद कि साइंटिस्ट के टीम ने डैनो टेक्नोलोजी बेस्ट रैपिट टेस्टिंग के डवलप किया है जो कि सश्टी और काफी जल्दी रिजल्ट देंग और नियर फूचर में आर्टी-पीसियार टेस्टिंग को भी रिप्लेस कर सकते हैं अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हेल्थ एंड साइंस रेट्वी अबडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें